हेलो दोस्तों, तो मेरा नाम है गिरीश और स्वागत है आपका PRASAD GK में। तो देखो आज हम पढ़ेंगे आपका उत्तराखंड का इतिहास, ठीक है। पहले देखेंगे हम आज प्रागैतिहासिक काल, पूरे डिटेल में देखेंगे, छोटे-छोटे पॉइंट्स को लेके, और आपका प्रागैतिहासिक काल को आप तीन भागों में बांटते हो उन्हें देखेंगे, ठीक है। फिर आपका जो है आद्यऐतिहासिक काल देखेंगे, फिर ऐतिहासिक काल के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं। आप पहले ये कुछ चित्र देख लो क्योंकि थोड़ी समझ डेवलप कर लो। पाषाण का मतलब होता है पत्थर, ठीक है ना। पाषाण का मतलब क्या होता है? पत्थर, इतना आप सभी को मालूम होगा, ठीक है। ये देख लो, ये आपकी एक मृत भांड है। चलो फिर अब स्टार्ट करते हैं। तो देखो अगर मैं बात करूं आपके उत्तराखंड के इतिहास की, ठीक है, तो हम सबसे पहले देखते हैं प्रागैतिहासिक काल, ठीक है। मैं प्राग लिख दे रहा हूँ, प्रागैतिहासिक काल आप समझ जाना आपको, या फिर आप बगल में देख सकते हैं, ठीक है। तो देखो प्रागैतिहासिक काल, अब देखो मैंने लिख तो दिया आपके प्रागैतिहासिक काल, तो इसको आप तीन भागों में बांटते हो प्रागैतिहासिक काल को ही। एक है आपका पूरा पाषाण काल, ठीक है ना, पूरा पाषाण काल, पाषाण काल, ठीक है। मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, आप समझ जाना, आपको साइड में दिख जाएगा, ठीक है, पूरा पाषाण काल। और दूसरा है आपका मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल। अब आप एक आपके माइंड में एक सवाल और उठ रहा होगा, सर क्या प्रागैतिहासिक काल को आप पाषाण काल भी कहते हैं? जी हाँ, प्रागैतिहासिक काल को ही हम पाषाण काल भी कहते हैं, ठीक है ना। पाषाण युग भी कह सकते हो आप, आपकी मर्जी है, आप जिस तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। ये प्रागैतिहासिक काल को आप तीन भागों में बांट दिया हमने, ये हो गया आपका नौ। अब देखो बेसिक बात को समझो, यहाँ पे आप पूरा का मतलब जानते ही होगे, जो पूरा देखो इसको आप कैसे समझोगे, जो आपका पाषाण काल है, ठीक है ना, इसमें जो ये आपका पूरा पाषाण काल है, रुको मैं कलर चेंज कर देता हूँ लिखने के लिए, ये लो। अब देखो ये जो आपका पूरा पाषाण काल है, इसका मतलब होता क्या है? पहले तो आप प्राग जो आपका प्रागैतिहासिक काल है उसका मतलब समझो। इसका मतलब होता है भैया जहाँ पर हमें लिखा हुआ साक्ष्य मिला ही नहीं है। अब हमारे पास कोई लिखा हुआ साक्ष्य नहीं है, हमारे पास कुछ भी हो सकता है, वहाँ पे खुदाई में हमें डेड बॉडी मिल सकती है, ठीक है ना, हमें कहीं पे गुफा दिख सकती है, ठीक है ना। अब देखो गुफा दिख सकती है, हमारे जो शैलाश्रय हैं वो दिख सकते हैं। अब आपके माइंड में यहाँ पे एक और बात आएगी कि ये सर आपने तो गुफा बोला और शैलाश्रय अलग बोला, तो देखो इसमें थोड़ा सा एक माइनर सा डिफरेंस होता है। गुफा में क्या होता है ना, हल्का से घर जैसा अंदर को गड्ढा जैसा बना रहता है, ठीक है ना। और आपके जो शैलाश्रय होते हैं वो सिर्फ ऐसे एक पत्थर की आड़ होती है जिसमें आप क्या कर सकते हैं, छाया ले सकते हैं, ठीक है ना, छाया ले सकते हैं और वहाँ पे रह भी सकते हैं, बरसात में बच सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका थोड़ा सा एक डिफरेंस होता है, ठीक है, थोड़ा सा ही डिफरेंस होता है, बाकी आप समझ सकते हो। आपको मैं चित्र में दिख, आपको चित्र में पता लग जाएगा, ठीक है, कि गुफा कैसी होती है और आपका शैलाश्रय कैसे होते हैं, ठीक है ना। शैलाश्रय के नाम से ही आपको पता नहीं लग रहा है, श्रय जहाँ पे आप क्या करते हो, श्रय लेते हो उसके नीचे, ठीक है। तो ये बेसिक्स बातें हैं, मैं आपको इतने डिटेल से पढ़ा रहा हूँ। और अब देखो, अब समझो आप पूरा पाषाण का मतलब क्या होता है। जहाँ पर हमें लिखा हुआ यह साक्ष्य तो प्राप्त होता नहीं है पूरे प्रागैतिहासिक काल में, मतलब इन तीनों में हमें कोई लिखा हुआ प्रमाण प्राप्त नहीं हुआ है, ठीक है। चलो इतनी बात आपने ध्यान रखनी है। अब देखो जो आपका पूरा पाषाण काल है, इसका मतलब होता क्या है, या पाषाण का मतलब होता है पत्थर, ठीक है ना। ये वो वाला युग होता है ना जिस समय जो है मानव क्या है अपना जीवन जीने के लिए क्या करता था, अभी आखेट करता था। अब आखेट का मतलब शिकार करता था, ठीक है, शिकार करता था और शिकार करता था फिर खाता था, बस यही उसका जीवन था दिन भर का। खा, शिकार किया खाया, शिकार किया खाया, ठीक है ना, पर इसी पे आधारित था, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा पाषाण काल, ठीक है, समझ गए। पूरा पाषाण काल में क्या करता था इंसान, बस आखेट या आखेट करता था, यानी शिकार करता था और उसी को क्या संग्रहण करता था, उसी को बस खाता था, ठीक है, इसी पे उसका जीवन आधारित था, ठीक है। फिर आप इसे एक और मध्य पाषाण काल पे चलो, इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं, इतनी आप मैं समझ गए होगे इतने आप, ठीक है ना। <clears throat> तो देखो मेरे को थोड़ा बहुत जुकाम लगा है तो आवाज़ इधर उधर होगी तो मैनेज कर लेना, ठीक है। अब देखो पूरा पाषाण काल तो मैंने आपको बता दिया, अब ये है आपका मध्य पाषाण काल। अब मध्य पाषाण काल में देखो क्या होता है ना, मध्य पाषाण काल में जो पत्थरों के औजार हैं, अब देखो पूरा पाषाण काल में भी पत्थरों के औजार थे, इतना ध्यान में रखना, ये पत्थरों के औजार बना दिए मैंने, मान लो ऐसे गोल बना दिए। अब मध्य पाषाण काल में क्या हुआ फिर भैया, जैसे ही अब मानव है, मानव जैसी उत्पत्ति हुई है, प्रागैतिहासिक काल हम कैसे गिनते हैं, मानव की उत्पत्ति से लेकर कैसे कैसे मानव ने डेवलप किया, ठीक है ना, यही हमारे काल हमें बताते हैं, ठीक है। अब देखो पूरा पाषाण काल में उत्पत्ति हुई मानव की और कैसे कैसे उसने शिकार किया, पत्थरों के औजार बनाए, ठीक है, हड्डियों के औजार बनाए, कई तरीके के, ठीक है। फिर क्या होता है मध्य पाषाण काल में अब उसका माइंड थोड़ा बहुत तो डेवलप हुआ होगा ना, उसको समझ आई होगी कि यार हाँ जो ये पत्थर है ना, मैं इस मोटे पत्थर को अगर मैं फेंक रहा हूँ तो जो जानवर है वो बड़ी देर में मर रहा है। फिर किसी ने कुछ किया तो क्या हुआ, वो पत्थर को उनने मध्य पाषाण काल में क्या कर दिया, फिर थोड़ा सा और नुकीला बना दिया, ठीक है ना, थोड़ा सा और नुकीला बना दिया, तो आप कह सकते हो थोड़ी सी बुद्धि डेवलप हुई, तो पत्थर को क्या नुकीला बना दिया और पतला बना दिया और छोटा कर दिया, ठीक है ना। तो क्या कर दिया, पत्थरों के औजारों में उन्होंने एक मॉडिफिकेशन ला गए हो, ठीक है, मॉडिफिकेशन ला गए तो क्या हो गया, वो पत्थरों के औजार उनके एकदम मॉडिफाई हो गए। मॉडिफाई कहने का अर्थ यहाँ पे मेरा यह है कि हाँ थोड़ा सा उन्होंने डेवलप किया। अब ऐसा नहीं है कि मॉडिफाई कर दिया तो मतलब आप पत्थरों से गोलियाँ मार रहे हो, ठीक है ना। यहाँ पे कई विद्वान भी हैं जो मैं वैसे मेरे को सच बताऊँ तो पढ़ाते पढ़ाते लगभग हो गया है, एक साल होने वाला है, तो <clears throat> कई मैं कमेंट, वैसे मैं कमेंट पे इतना ध्यान देता नहीं हूँ, लेकिन किसी किसी का अगर थोड़ा बहुत मुझे कमेंट अच्छा लगता है ना तो मेरा मन करता है मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँ, ठीक है, तो मैं उसका रिप्लाई हमेशा करता ही करता हूँ, ठीक है। अब देखो मध्य पाषाण काल आप समझ गए होगे, ठीक है ना।
क्या किया, पत्थरों के औजार थोड़े से नुकीले हो गए उनके, ठीक है। अब देखो अगर मैं बात करूं आपके इसके बाद की, ठीक है, इसके बाद आता है आपका नवपाषाण काल, ठीक है। फिर नवपाषाण काल में आप क्या हुआ, फिर नवपाषाण काल में देखो आपकी कृषि होने लग गई, ठीक है। क्या होने लग गई, आ, कौन सा कलर लेते हैं, चलो ये ले लेते हैं, ठीक है। नवपाषाण काल में आपकी क्या होने लग गई, कृषि होने लग गई, ठीक है। अब कृषि होने लग गई और क्या होने लग गया भैया, लोगों ने अपने स्थायी घर बनाए, पशुपालन किया, ठीक है ना, निवास बनाने लग गए, अपने स्थायी निवास बनाने लग गए कि हाँ चलो अब हम दर दर भटक रहे हैं तो एक काम करते हैं, थोड़ा बहुत माइंड तो आ गया है हम पे, अब हम क्या करेंगे, एक स्थायी निवास बनाएंगे, कृषि करेंगे, ठीक है, कपड़े पहनेंगे, ठीक है, और खाना पकाएंगे, ठीक है। और जो आपका आग का आविष्कार है ना वो पाषाण काल में ही हो गया था, ठीक है ना। <clears throat> इतना आपको समझ जाना है। अब देखो अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर। इतना आप समझ गए तीनों कालों को, ठीक है, प्रागैतिहासिक काल, ठीक है, और आपका पूरा प्रागैतिहासिक काल के तीन भाग हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। यहीं पे बात आती है प्रागैतिहासिक काल की, तो आप इसी को पाषाण काल भी कहते हो, ठीक है। पाषाण काल तीन भागों में बटा है, ऐसा भी कह सकते हो, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नवपाषाण, ठीक है। बेसिक्स बातें हैं, मैं आपको वही समझा रहा हूँ, ठीक है। अब आते हैं हमारे आद्य ऐतिहासिक काल पे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ आपके आद्य ऐतिहासिक काल की, आद्य लिख दे रहा हूँ, आद्य ऐतिहासिक काल लो, ऐतिहासिक, ऐतिहासिक, ठीक है, लिख थोड़ी सी मेरी ख़राब है, ठीक है। अब जो आपका आद्य ऐतिहासिक काल है, अब इसमें क्या हुआ था, ठीक है, तो इसमें जो हुआ था ना, इसमें आपका जितने भी लिखित साक्ष्य हैं हमें प्राप्त तो होते हैं, ठीक है, लिखित साक्ष्य हमें प्राप्त होते हैं यहाँ से, ठीक है, लिखित साक्ष्य जो है वो प्राप्त होते हैं, लेकिन अभी तक हम उन्हें पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है। अब आपके माइंड में यहाँ पे एक सवाल ज़रूर उठना चाहिए, अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आप सोचेंगे कि यार जैसे हम भारतीय इतिहास पढ़ते हैं तो भारतीय इतिहास में तो क्या है ना, आद्य ऐतिहासिक काल में जो रखा गया है वो रखा गया आपके जो सिंधु घाटी सभ्यता है वहाँ से जो चीज़ें मिली है हमें, हम उन्हें अभी तक नहीं पढ़ पाए हैं, तो वो रखे गए हैं। तो हम जब पढ़ते हैं आपका आद्य ऐतिहासिक काल, तो उसमें वैसे कई बार उसमें वैदिक काल भी रख दिया जाता है, अभी उसका भी मतलब बताऊंगा कि वैदिक काल क्यों रखा जाता है, ठीक है। पहले इसको समझो कि आद्य ऐतिहासिक काल में लिखे हुए साक्ष्य हमें प्राप्त होते हैं, लेकिन अभी हम उन्हें पढ़ नहीं पाए हैं। अब बात आती है यहाँ पे इतिहास की, <clears throat> ठीक है। तो देखो एक बात आपने समझनी है, जो इतिहास है ना, इतिहास सिर्फ टिका है आपके साक्ष्यों पे, ठीक है ना। अगर आपके पास भैया साक्ष्य हैं यानी प्रमाण है तो वहाँ पे आपको इतिहास मिलेगा। अगर आपके पास कोई प्रमाण ही नहीं है कि हाँ भैया हमें खुदाई में कुछ मिला ही नहीं है, तो आप किस प्रकार से उसे बताओगे कि हाँ ये हमारे इतिहास का है। जब कुछ मिला ही नहीं है भैया, कोई प्रमाण ही नहीं मिला है, तो आप क्या एक कहानी थोड़ी बना दोगे, ठीक है। अब कहानी भी कैसे बनाएगी देखो, प्रागैतिहासिक काल में कुछ हमें हड्डियाँ मिली, ठीक है ना, उस ज़माने के कुछ घर मिले, जैसे झोपड़ियाँ हो गई, ठीक है ना। उस ज़माने में जब हमने खुदाई करी तो हमें कई प्रकार की पत्थरों के औजार मिले, ठीक है। तो क्या हुआ, एक इतिहासकारों ने एक कहानी बना दी, कहानी बनाई कि हाँ ऐसे ऐसे रहते होंगे, पत्थरों से शिकार करते होंगे। बस हम एक कहानी बना सकते हैं, ठीक है ना। ऐसा हाँ कोई मान्यता नहीं है कि हाँ ऐसा हुआ ही हुआ होगा, बस हम एक सोच सकते हैं। हमारा विचार जैसे जैसे इमेजिन कर सकता है वैसे वैसे जो हमारे इतिहासकार है उन्होंने किया, ठीक है ना, विद्वानों ने किया। जिस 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 प्रकार से हमें पहले मोटे पत्थरों के औजार मिले, फिर पतले हो गए वो, ठीक है ना, फिर और आगे जाके एडवांस हुए, तो उस हिसाब से उन्होंने लगाया कि हाँ मानव जो है वो धीरे धीरे ऐसे ऐसे डेवलप किया होगा, ठीक है। पहले गुफाओं में रहा, क्योंकि गुफाओं में क्या मिला हमें, कई प्रकार के चित्र मिले हमें, ठीक है, गुफाओं के अंदर। तो ऐसी करके एक कहानी बनाई जाती है, ठीक है ना। तो कोई ऐसा नहीं है कि हाँ वो कहानी बिल्कुल सच्ची है, वो सिर्फ एक इतिहासकारों ने एक इमेजिनेशन किया है कि हाँ ऐसा हो सकता है, हो सकता है पे चले, ठीक है ना, ऐसा हुआ होगा ऐसा नहीं बोला है, ठीक है ना, हो सकता है ये बोला है। अब देखो बात कर रहे थे हम आद्य ऐतिहासिक काल की, तो देखो इसमें क्या होते हैं, हमें लिखित साक्ष्य तो हमें मिलते हैं, लेकिन अभी तक हमने हम उन्हें पढ़ नहीं पाए हैं। जैसे आपकी हुडली गुफा से भी हमें लिखित साक्ष्य कुछ प्राप्त होते हैं, कुछ लिखा हुआ जैसा दिखता है हमें, लेकिन अभी तक हम उन्हें पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है ना। तो इसको आप रख सकते हो आद्य आद्य ऐतिहासिक काल में, ठीक है। अब बात करूँ मैं वैदिक काल की, तो देखो कई इतिहासकार जो है ना वैदिक काल को आपके ऐतिहासिक काल में भी रखते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, चलो पहले मैं बता देता हूँ वैदिक काल को आप कैसे वो कर देखते हो। तो देखो वैदिक काल को कई इतिहासकार आद्य ऐतिहासिक काल में भी रखते हैं। अब वो क्यों रखते हैं, देखो वैदिक काल को, और कई इतिहासकार उसको ऐतिहासिक करेंगे, ठीक है ना, कई इतिहासकार उसको ऐतिहासिक लिखेंगे, ऐतिहासिक लिखेंगे और फिर क्या करेंगे, इसको दो भागों में बांट देंगे, एक तो वैदिक काल, ठीक है, और एक क्या करेंगे, एक वैदिक काल कर देंगे, एक ऐतिहासिक कर देंगे, ऐतिहासिक। और इस ऐतिहासिक को भी तीन भागों में बांट देंगे, एक तो प्राचीन इतिहास, एक मध्य इतिहास, एक आधुनिक इतिहास, ठीक है, समझ गए। अब देखो वैदिक काल का मैं बताता हूँ आपको। अब जो आपके वेद है ना, वेद, अब जो वेद कोई हम, क्योंकि सारा ज्ञान हमें वैदिक काल का किससे मिलता है भैया, ऋग्वेद से मिलता है, तो इस वैदिक काल को हम ऋग्वैदिक काल भी कह देते हैं, ठीक है ना। अब देखो बात आती है यहाँ पे वैदिक काल को हम कहाँ पर रखें, ठीक है। तो देखो कई इतिहासकार आदि ऐतिहासिक काल में रखते हैं, कई ऐतिहासिक काल में रखते हैं, क्योंकि देखो जो आपका वेद है ना, वेद जिस समय सोचो उस समय जब वेद बना होगा उस समय क्या थी ना, जब वेद सुनाए जाते थे, इनको श्रुति भी कहा जाता है, क्योंकि वेदों को क्या उस समय सुनाया जाता था और उन्हें रटा जाता था, रटा नहीं समझा जाता था, ऐसे समझ लो, ठीक है। क्योंकि देखो जो आपके वेद है ना, उस समय कोई भाषा तो थी नहीं, ठीक है, मतलब भाषा थी, एक लिपि कोई विकसित नहीं हुई थी कि हाँ हम उन वेदों का संकलन करें। फिर कई सालों बाद क्या हुआ, वेद कई सालों बाद फिर संकलन हुआ, ठीक है ना। संकलन कई सालों के बाद हुआ, ठीक है। जिस समय वेद बोले जाते थे या सिखाए जाते थे उस समय वेदों का संकलन नहीं हुआ, क्योंकि उस समय कोई पर लिपि नहीं थी हमारे पास, ठीक है। कोई प्रमाणिक लिपि नहीं मिली है कि हाँ उस समय जो है हमारे पीढ़ी को ये सब लिखित में दिया गया हो। नहीं, उस समय वेद जो है सिर्फ सुनाए जाते थे। जैसे आप हो, आपने क्या किया, ये आप हो, आप मान लो वैदिक काल में हो, ठीक है, आप वैदिक काल में हो तो आपने क्या किया, अपने जो बच्चे हैं या आपके शिष्य हैं उन्हें क्या किया, आपने सिखाया। अब सिखाया तो इनके भी बच्चे होंगे, इन्होंने जो सिखाया वो अपने बच्चे को सिखाएंगे, ठीक है, ये अपने बच्चे को सिखाएंगे, फिर इनके जो बच्चे होंगे ये अपने बच्चे को सिखाएंगे। तो ऐसे करते करते क्या हुआ, पीढ़ी दर पीढ़ी वो सीखते गए, उन्होंने ज्ञान लिया। आप सोचो वो कितने बुद्धिमान होंगे, ठीक है ना। उनने अपने सब माइंड में जो है वो एकत्रित कर लिया और पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ाते गए। अब जब कई सालों के बाद फिर क्या हुआ, इन वेदों का संकलन हुआ, ठीक है। जिस समय वेद पढ़ाए जाते थे उस समय नहीं हुआ, ठीक है ना, कई सालों के बाद हुआ। आप समझे, आप इसे कई इतिहासकार आदि ऐतिहासिक काल में क्यों रखते हैं और कई इतिहासकार इसे ऐतिहासिक काल में भी रख देते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको कुछ बहुत डाउट क्लियर हुआ होगा, अगर नहीं हुआ हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। और आपका पढ़ने में ही ध्यान होना चाहिए, बाकी और किसी चीज़ में ध्यान नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। कि सर खांस रहे हैं ये वो करके, अरे मेरे को खांसी आ जाती है बीच बीच में, क्योंकि क्या है ना, जुकाम लगा है, मौसम थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है। अब देखो इतना आप समझ गए, आदि ऐतिहासिक काल को मैंने लगभग लगभग आपको थोड़ा बहुत समझा दिया है, ठीक है। अब देखो, अब पढ़ते हैं हम आपका ऐतिहासिक काल, ठीक है। अभी समझ रहे हैं क्योंकि प्रागैतिहासिक काल में अभी हम देखेंगे उत्तराखंड में क्या क्या चीज़ें हमें प्राप्त हुई है, ठीक है। तो देखो अभी सिर्फ समझ रहे हैं हम आपके ऐतिहासिक काल को, और ठीक है इन तीनों काल को आप समझ जाओ पहले। ऐतिहासिक काल, ठीक है, ऐतिहासिक काल। अब देखो बात है ये ऐतिहासिक काल की, तो यहाँ पे हमें लिखित साक्ष्य भैया प्राप्त होते हैं और हम उन्हें अच्छी तरह पढ़ भी पाए हैं, ठीक है, हमें प्राप्त होते हैं, हम उन्हें पढ़ भी पाए हैं। अब देखो जब आपका जो ऐतिहासिक काल है, ठीक है ना, उसमें क्या क्या आपके लिखित साक्ष्य में क्या क्या आ जाएंगे, कई चीज़ें आ जाती हैं, अभिलेख, ताम्रपत्र, ये सभी, ठीक है ना। अब मैं आपको ये आ, क्या बेसिक से समझाऊं कि हाँ लिखित चीज़ें क्या होती है, आप सभी को पता होगा लिखित क्या होती है, ठीक है ना। अब अगर मैं ये समझाऊंगा तो मैं मान लो मैं हिंदी में घुस जाऊंगा फिर, ठीक है ना, क्या लिखित भाषा, मौखिक भाषा, और आपकी एक और भाषा होती है साइन लैंग्वेज, ठीक है ना। साइन लैंग्वेज बोलते हो आप, लिखित भाषा बोलते हो, मौखिक भाषा बोलते हो, ठीक है ना। चलो इतना आप समझ गए। चलो आप देखो ऐतिहासिक काल आपने समझ लिया है। अब देखो हम चलते हैं आपके प्रागैतिहासिक काल में फिर से, क्योंकि हम देखते हैं उत्तराखंड में हमें क्या-क्या प्राप्त हुआ है प्रागैतिहासिक काल में, ठीक है।
मैं बात करूं आपके प्रागैतिहासिक काल की, तो देखो प्रागैतिहासिक काल में आप सभी को पता है उत्तराखंड के अल्मोड़ा जनपद एवं चमोली जनपद से हमें पाषाण युगीन आपके शिलाश्रय प्राप्त होते हैं, ठीक है ना। अब इन शिलाश्रयों में मानवों ने कई चित्रण भी बनाए हैं, आपके प्राचीन मानव कहना सही होगा मेरे ख्याल से, ठीक है ना। तो देखो प्राचीन मानवों ने कई चित्र भी यहाँ पे बनाए हैं, ठीक है। तो इन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। तो देखो सबसे पहले आपको एक बात जाननी होगी कि जो आपका प्रागैतिहासिक काल है, ठीक है ना, प्रागैतिहासिक काल इतिहास की नींव कौन रखेगा आगे जाके, कि ना किसी ना किसी ने तो खुदाई करी होगी कि हाँ सबसे पहले खुदाई किसने करवाई, ठीक है ना। ये प्रश्न आपके लिए इम्पोर्टेंट बन, बन जाते हैं, ठीक है ना, कि प्रागैतिहासिक काल की नींव कौन रखेगा उत्तराखंड में या किसने रखी होगी, ठीक है ना। ऐसे माइंड में क्वेश्चन आने चाहिए आपके। तो देखो क्या होता है, अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ छप्पन, अब देखो अठारह सौ छप्पन से आपको कुछ याद आ रहा है, हेनरी रैमजे, ठीक है। अठारह सौ छप्पन में हेनरी रैमजे आते हैं भैया कुमाऊं के कमिश्नर बन के, ठीक है। अब ये कुमाऊं के कमिश्नर बन के आते हैं, तो अब ये थोड़े समय बाद क्या करते हैं कि इन्हीं के नेतृत्व में सबसे पहले क्या होती है भैया, उत्तराखंड में खुदाई होती है, ठीक है। अब उत्तराखंड में खुदाई होती है तो आप क्या कह सकते हो, कराई तो हेनरी रैमजे ने है ना, कराई तो हेनरी रैमजे ने है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या कह सकते हो, उन्हीं के शासनकाल में हुई है, तो क्या कह सकते हो कि उत्तराखंड के अंदर जो प्रागैतिहासिक काल की नींव रखी होगी वो रखी होगी किसने, हेनरी रैमजे ने, ठीक है ना, हेनरी रैमजे ने रखी होगी। अब ये भैया ये किसको नियुक्त करते हैं, तो देखो जो हेनरी रैमजे है ना, ये आपके नियुक्त करते हैं एक व्यक्ति को जिनका नाम होता है आपका डब्ल्यू जे हेनवुड, ठीक है ना, डब्ल्यू जे हेनवुड, ठीक है ना, हेनवुड, ठीक है ना, ऐसे ही लिखते हैं हेनवुड, ठीक है, डब्ल्यू जे हेनवुड। अब देखो डब्ल्यू जे हेनवुड ने वहाँ पर क्या करवाई, खुदाई करवाई, ठीक है ना, क्योंकि उन्हें नियुक्त किया था भैया रैमजे ने, ठीक है, तो उन्हें खुदाई करानी पड़ी। अब देखो जैसे उन्होंने खुदाई करवाई तो उन्हें क्या प्राप्त होता है, कहाँ करवाई, पहले तो ये समझो कि अठारह सौ छप्पन में ही कहाँ करवाई थी, देवीधुरा। इसको थोड़ा सा मैं क्लियर कर लेता हूँ, कहाँ कराई थी, अठारह सौ छप्पन में ही देवीधुरा में करवाई थी, ठीक है ना, देवीधुरा। देवीधुरा कहाँ है भैया, कौन से जनपद में पड़ता है देवीधुरा? देवीधुरा है आपका चंपावत में, ठीक है ना। अब वहाँ पे जो उन्होंने उत्खनन का कार्य किया तो वहाँ से हमें क्या प्राप्त हुए, शवाधान, शवाधान प्राप्त होते हैं, ठीक है। शवाधान को आप सिंपल अर्थ में अगर मैं समझाऊँ तो कह सकते हो आप डेड बॉडी, ठीक है ना, एक जो आपका कई सालों पुराना मृत शरीर वहाँ से हमें प्राप्त होता है, उनकी हड्डियाँ कह सकते हो, ठीक है ना। अब यह प्रथम खोज हमें प्राप्त हो गई भैया उत्तराखंड से, ठीक है, ये हमें प्रथम खोज मिली। और किसने करी थी खोज, डब्ल्यू जे हेनवुड ने। खुदाई तो उन्होंने कराई थी ना, तो अब उन्हें क्या कहा गया उत्तराखंड का, तो डब्ल्यू जे हेनवुड को कहा गया भैया उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक। क्या कहा गया, उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक, ठीक है ना, पुरातत्व का जनक कहा गया उत्तराखंड में, ठीक है ना, किसे? डब्ल्यू जे हैनवुड को। ये आपको याद ही रखना है, ठीक है ना। अब भैया देखो हमें वहाँ से समाधान प्राप्त हो गई, हमारी प्रथम खोज हो गई, तो अब कोई इतिहासकार उस पर खोज भी तो करेंगे, मतलब उसे जांचेंगे भी तो सही, ठीक है। तो इतिहासकारों ने क्या किया, उसे जांचा भैया, ठीक है। वो थे आपके व्हीलर और इतावली, इतावली नाम था उनका, ठीक है, जो आपके देवीधुरा से प्राप्त समाधान थे, उन्हें खोजा तो उन्होंने कहा भैया ये तो आपके महापाषाण काल के हैं, मतलब आपके नवपाषाण काल के हैं, ठीक है ना। चलो इतना आप समझ गए, नवपाषाण काल के हैं बोला। अब जैसे उन्होंने ये बोला तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए, भैया यार ये इन्होंने पता कैसे लगाया होगा, हमें तो सिर्फ एक आ, कह सकते हो आप मृत शरीर मिला है, मृत शरीर भी नहीं कहोगे, हड्डियाँ मिली है कई सालों पुरानी, ठीक है ना, कई हजारों सालों पुरानी क्या मिली है, हड्डियाँ मिली हैं, तो कैसे पता लगाया होगा कि यार हाँ यार ये इस काल की रही होगी, ठीक है ना। तो देखो सिंपल सी बात है, इसमें आ जाती है आपकी कार्बन डेटिंग पद्धति, ठीक है ना। क्या आ जाता है यहाँ पे, कार्बन डेटिंग पद्धति। अब कार्बन डेटिंग पद्धति क्या होता है, देखो जो आपका कार्बन डेटिंग पद्धति है ना, उसमें क्या होता है, आप सभी को पता है हम मानव हैं और मानव जिनके भी शरीर में आपका कार्बन है तो हम उनकी एज का भैया पता लगा सकते हैं। किसके द्वारा, कार्बन डेटिंग पद्धति के द्वारा हम पता लगा सकते हैं कि हाँ भैया इसकी एज इतनी है, ठीक है ना, इतने साल, इतने साल का इतने साल पहले इसे दफनाया गया होगा, ठीक है ना, ये हड्डियाँ इतने साल पहले की हैं, ठीक है, ऐसा आप पता लगा सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बात आती है आपकी, ये तो हमने बात कर ली हमें क्या क्या प्राप्त हुआ, ये मैंने आपको एडिशनल बताया था, एकदम लाइन से नहीं बताया, ठीक है ना, क्योंकि ये चीज़ें आपको जाननी ज़रूरी हैं, ठीक है ना, क्योंकि अठारह सौ छप्पन में डब्ल्यू जे हैनवुड द्वारा देवीधुरा में भैया खुदाई कराई गई, वहाँ से समाधान प्राप्त हुआ, तो इन्हें क्या कहा गया फिर उत्तराखंड में इन्हें पुरातत्व का जनक कहा गया, क्योंकि ये पहले हेनरी रैमजे ने नियुक्त किए थे ना, ये चीज़ें आपको अच्छे से समझनी है, ठीक है। तो देखो ये तो था आपका बेसिक्स, ठीक है। अब देखते हैं हम हमें और चीज़ें क्या-क्या प्राप्त हुई है, क्योंकि इससे पहले मैंने आपको बताया था कि हमें अल्मोड़ा जनपद से क्या प्राप्त हुए हैं। अल्मोड़ा जनपद से हमें शैलाश्रय प्राप्त हुए, उनमें चित्र गुदे हुए हैं, ठीक है ना। और कहाँ से, चमोली जनपद से, ठीक है ना, चमोली जनपद से कई चीज़ें हैं, अभी हम बात करेंगे आपकी, ठीक है ना, मलारी गांव की भी बात करेंगे, ठीक है, सब चीज़ की बात करेंगे। तो अब सबसे पहले देखते हैं हम आपके अल्मोड़ा जनपद से हमें क्या प्राप्त हुआ है, क्योंकि अल्मोड़ा जनपद को क्या कहा जाता है भैया, प्राग ऐतिहासिक अल्मोड़ा रुको, अल्मोड़ा जनपद को क्या कहा जाता है, वो कहा जाता है आपके प्रागैतिहासिक कला का केंद्र, ठीक है ना। प्रागैतिहासिक कला का केंद्र किसे कहा जाता है, अल्मोड़ा को, क्योंकि वहाँ से ना हमें सबसे ज़्यादा गुफाएं मिलती हैं, समाधान भी मिलते हैं, ठीक है ना, अल्मोड़ा से मिलते हैं। तो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है भैया प्रागैतिहासिक कला का केंद्र, ठीक है ना।
और हमें कई समाधान हमें राम रामगंगा घाटी से भी मिले हैं वैसे, जिसे बनाया गया, बताया गया कि भैया ये तो आदि मानव के कंकाल हैं, क्योंकि बहुत बड़े साइज के कंकाल मिले थे ना, ठीक है, रामगंगा घाटी से भी। अब देखो वो देवी धुरा के बाद मिले हैं, ठीक है ना। अब देखो इसमें आप कंफ्यूज कर जाएंगे, इसलिए मैं आपको एकदम लाइन से बता रहा हूँ। देखो प्रागैतिहासिक कला का केंद्र अल्मोड़ा है, तो अल्मोड़ा की चीज़ों को देख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि कई बार बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है कि सर आपने तो कहा था प्रागैतिहासिक कला का जो केंद्र है वो अल्मोड़ा है, और यहीं पे आप प्रागैतिहासिक गाँवों की बात करोगे तो प्रागैतिहासिक गाँवों की संज्ञा किसे दी जाती है, वो मलारी गाँव को दी जाती है, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ से जितनी चीज़ें मिली हैं उतनी कहीं से नहीं मिली है, पूरे गांव की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। कला का केंद्र, कला अलग हो गई और आपका जो प्रागैतिहासिक गांव अलग हो गया, ठीक है ना। इसमें आपको थोड़ा बहुत समझना है, ठीक है ना। कला में वहाँ चित्र गुदे हुए मिल गए, वहाँ कई चीज़ें मिली मलारी गाँव से, ठीक है, तो, तो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है ना, इतना आपको समझना है। अब देखो अल्मोड़ा, अल्मोड़ा चलते हैं भैया, ठीक है ना, अल्मोड़ा, ठीक है। तो देखो तो अल्मोड़ा में देखो सबसे पहले हम देखते हैं आपका लाखू उड्डियार को, ठीक है ना, लाखू उड्डियार, रुको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, लाखू उड्डियार, ठीक है, लाखू उड्डियार, ठीक है। उड्डियार माने गुफा ही होता है, ठीक है ना, आपको समझना है, उड्डियार कहते नहीं है पहाड़ी में। तो क्या है आपको यहाँ से प्राचीन गुफा चित्र भैया प्राप्त होते हैं। अब ये कहाँ पर स्थित है, तो देखो ये स्थित है ना आपका दलबैंड, दलबैंड बाड़ी छिना अल्मोड़ा में, ठीक है ना, दलबैंड बाड़ी छिना अल्मोड़ा में, अल्मोड़ा यहाँ पे लिखा है देखो अल्मोड़ा में, ठीक है ना। अब कौन से नदी के तट पे है पूछा जाएगा तो आप कहोगे भैया ये है सुयाल नदी के तट पे, ठीक है ना, सुयाल नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। अब इसकी खोज किसने करी थी और कब हुई थी, ठीक है, आपको इमेज में भी दिख रहा होगा, ठीक है ना। तो इसकी खोज इमेज मैं थोड़ी देर में लगा दूंगा आपके लिए। तो देखो इसकी खोज हुई थी 1968 में, ठीक है ना, 1968 में हुई थी इसकी खोज। किसके द्वारा भैया, एमपी जोशी के द्वारा, ठीक है ना, एमपी जोशी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। और यहाँ से देखो ना हमें मानव के, ठीक है ना, मानव व पशुओं के लाल रंग के नृत्य करती हुई आकृतियाँ मिलती हैं, ठीक है ना, नृत्य करती हुई आकृतियाँ हमें यहाँ से भैया प्राप्त होती हैं, ठीक है। और जो ये नृत्य करती हुई आकृतियाँ हमें प्राप्त होती है तो एमपी जोशी ने इन्हें बताया कि भैया ये तो मध्य पाषाण काल की हैं, ठीक है ना, मध्य पाषाण काल की इन्हें बताया। अब देखो यहाँ से हमें समूह में नृत्य करते हुए कुछ लोग उनके चित्र प्राप्त होते हैं, ठीक है ना, समूह में, ठीक है। और क्या मिलता है, साड़ी का किनारा, ठीक है ना, अलंकारिक आलेखन बोलते हो आप, ठीक है ना, साड़ी का किनारा मिलता है। और कई रंगों का प्रयोग देखने को मिला है यहाँ पे, सिंदूरी, सफ़ेद, काले, इन रंगों का प्रयोग हमें देखने को मिला है, गुलाबी, ठीक है। और लाल रंग की लिखावट भी हमें यहाँ से भैया प्राप्त होती है, ठीक है ना। अब लेकिन लिखावट जैसी प्राप्त होती है, ठीक है। अब देखो उस टाइम पे कैसी जै-, जैसे सिंधु सभ्यता में हमें कहीं लिखावट प्राप्त होती है, यहाँ पे एक घोड़ा बनाया है मान लो, यहाँ पे एक बकरी बनी है, यहाँ पे एक लाठी बनी है, तो आप इसको कैसे समझोगे? ये उनकी एक भाषा रही होगी ना कि हाँ हम ऐसे इसको कह सकते हो आप, तुम जैसे एक पत्थर लिया आपने, अब आपने चार पत्थर बनाए हैं और आपने बोला है कि अच्छा इस पत्थर में मैंने एक ऐसे प्लस का साइन बनाया, इसमें माइनस का, इसमें गुणा का, इसमें भागे का। जब मैं ऐसे प्लस के साइन वाला पत्थर दिखाऊंगा तो समझ लेना मेरे को भूख लगी है, ठीक है। तो तुम ऐसे पत्थर दिखाओगे तो अपने आप समझ जाएगा कि हाँ भूख लगी है। तो समझ लो ऐसे उनकी लैंग्वेज चलती होगी, तो अब हम उन्हें कैसे डिकोड कर पाएंगे अभी, ठीक है। तो यही होता है आपका, समझ गए कि हमें वहाँ से लिखावट कुछ बहुत प्राप्त होती है लाल रंग की, लेकिन उनमें हम अभी पढ़ नहीं पाए हैं। अब वो लिखावट हैं या पेंटिंग्स हैं, ठीक है ना, तो कई चीज़ें हैं, इतिहासकार इनमें खुद ही क्या है उलझ के रह जाते हैं, ठीक है ना। आपको क्या करना है, आप सुलझे रहो बस, जितना लिखा है आपको सिर्फ पढ़ना है और ध्यान से पढ़ना है, ऐसा भी नहीं कि कन्फ्यूजन हो जाए, ठीक है, कि किसी ने कहा है कि अच्छा आ, कई किताबों में उन्नीस सौ तिरसठ बोलते हैं, ठीक है, कि हाँ, लाखुडियार की खोज उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी, कई उन्नीस सौ अड़सठ बोलते हैं, लेकिन जो प्रामाणिकता है ना वो अधिकतर उन्नीस सौ अड़सठ की मानी जाती है, उन्नीस सौ अड़सठ की, ठीक है। कई कन्फ्यूजन अगर होते हैं ना आपको तो आप दोनों डेट याद कर लो, ठीक है, याद कर लो और उसमें कुछ नहीं जाएगा। और अगर आपसे एग्जाम में पूछेंगे भी ना तो पता है कैसे पूछेंगे, जैसे उनने लिखा एक ऑप्शन दे दिया, या तो उन्नीस सौ अड़सठ दे, दे दिया, ठीक है, उन्नीस सौ अड़सठ दे दिया तो आसपास का नहीं देंगे, क्योंकि क्या है ना उन्हीं को खुद पता है कि हम इतने आसपास का अगर ऑप्शन देंगे तो यार ये तो फिर इशू उठा देंगे ना, अगर इशू उठाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि देखो कई किताबों में आपका उन्नीस सौ तिरसठ भी दिया है, कई, चलो उन किताबों का नाम अभी मेरे को याद नहीं आ रहा है, ठीक है। तो देखो अब वो देंगे उन्नीस सौ सत्तर, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ तीस, ऐसे देंगे। अब इसमें आप आसपास का हिसाब लगा लो, ठीक है ना, आसपास का हिसाब लगा लो, तिरसठ बोला है या अड़सठ बोला है तो उन्नीस सौ साठ के आसपास आप चले जाओगे, ठीक है। तो चीज़ों को ऐसे देखा करो, ज़्यादा माइंड में ना कन्फ्यूजन पैदा करोगे तो तुम्हारे लिए दिक्कत करेगा, ठीक है। तो देखो इतना आप समझ गए, ये तो हमने देखा आपका लाखू उड्डियार, ठीक है। इसके बाद हम देख लेते हैं आपका ग्वारकिया उड्डियार, ठीक है।
देख लेते हैं ग्वारखिया, ग्वारखिया उड्डियार, ठीक है, ग्वारखिया उड्डियार। अब देखो ये भैया इसकी जो खोज की थी ना, ग्वारखिया उड्डियार कहाँ है आपका, पहले तो ये जान लो ये चमोली में है, ठीक है। चलो पहले सारे अल्मोड़ा के ही बता दूं क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने अल्मोड़ा लिखा था ना, फिर आप कहोगे सर आपने तो अल्मोड़ा बोला था और ये क्या बता दिया, ये क्या हो रहा है। चलो कोई बात नहीं। तो देखो अब अल्मोड़ा, अल्मोड़ा में और क्या है, पहले तो अल्मोड़ा का ही देख लो आप, अल्मोड़ा ऊपर लिख देता हूँ, हमने देख लिया है आपका लाखू उड्डियार, ठीक है ना। अब इसके बाद हम देख लेते हैं आपका अल्मोड़ा में है आपका लुएथाप, ठीक है, लुएथाप है, फलसीमा है, पेटसाल है और फड़का नौली है, ठीक है ना। अल्मोड़ा में पहले अल्मोड़ा का ही देख लो, गोरखिया, ठीक है, गोरखिया देख लिया हमने, गोरखिया नहीं है, गोरखिया तो आपका चमोली में है। देखो <laughs> इतने ज़्यादा उड्डियार हो गए हैं कि अब मैं भी कंफ्यूज हो जा रहा हूँ। तो देखो पहला आपको ध्यान में रखना है जो सबसे इम्पोर्टेंट है लाखों उड्डियार, क्योंकि ये सबसे पहले मिला था, ठीक है ना, सबसे पहले प्राप्त हुआ था भैया ये, ठीक है ना, प्रथम खोज थी ये गुफा चित्रों की, ठीक है। तो लाखों उड्डियार हो गया, दूसरा हो गया आपका लुएथाप, लुएथाप कहाँ है आपका, ये भी अल्मोड़ा में है। तीसरा फलसीमा, ये भी आपको याद रखना अल्मोड़ा में है। पेटसाल ये भी आपका अल्मोड़ा में है, और फड़का नौली, फड़का नौली भी आपका अल्मोड़ा में है। अब देखो लाखों उड्डियार की खोज एमपी जोशी ने की थी और इन चारों की खोज करी थी भैया यशोधर मठपाल जी ने। किसकी, लुएथाप, फलसीमा, पेटसाल और फड़का नौली की, ठीक है ना। और ये सभी कहाँ अल्मोड़ा में ही है। तो आप एक एक करके इन्हें देख लेते हैं, ध्यान से देखना। सबसे पहले देखो आप लुएथाप गुफा, ठीक है ना। इसके बाद हम देख लेते हैं आपकी लुएथाप गुफा। अब देखो जो लुएथाप गुफा है ये आपके अल्मोड़ा में है, मैंने आपको बता दिया। अब अल्मोड़ा में कहाँ पे है भैया, ठीक है ना, तो अल्मोड़ा ज़िले में है, इतना ध्यान रखो, ठीक है। <clears throat> ठीक है, और यहाँ से हमें क्या प्राप्त होता है, देखो हमें यहाँ से प्राप्त होते हैं भैया लाल रंग के चित्र प्राप्त मिलते हैं, मतलब कह सकते हो कि हाँ बहुत ज़्यादा लाल रंग के चित्र यहाँ से हमें प्राप्त होते हैं, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा। अब देखो अगर मैं बात करूँ आपके लुएथाप गुफा की, तो इसमें मानव को शिकार करते हुए भी दिखाया गया है, ठीक है ना, एक मानव को ऐसे शिकार करते हुए भी दिखाया गया है, ठीक है ना, लुएथाप गुफा में। अब इसके बाद हम आ जाते हैं आपकी जो आपकी है फलसीमा, ठीक है, फलसीमा। ज़्यादा कुछ करना नहीं है आपको, जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है वही आप डिटेल से पढ़ो, ठीक है ना। वैसे इतना ही पूछा जाता है क्योंकि ज़्यादा नॉलेज जो है यहाँ से इतिहासकारों ने भी क्या प्राप्त किया है, इतना ही प्राप्त किया है बस। उन्होंने थोड़े से, अगर आप किताबों में पढ़ोगे ना, थोड़े से कठिन शब्द दे दिए होंगे बस, ठीक है ना, और थोड़ा सा लंबा पड़ गया होगा वो, यही है। बाकी तो जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको बता ही रहा हूँ, ठीक है। फलसीमा देख लो, फलसीमा में ना योग करते हुए जो है व्यक्ति और मुद्रा, ठीक है ना, मुद्रा का चित्रण मिला है, ठीक है ना, नृत्य मुद्रा का, ठीक है। तो देखो फलसीमा, फलसीमा से हमें क्या मिला है, ठीक है ना, मानव की नृत्य करती हुई, या याद रखना है ये नृत्य करती हुई और योग करती हुई, योग करते हुए आकृतियाँ मिली हैं, ठीक है ना। क्या मिली है, यहाँ के जो शैल चित्र हैं जिनमें मानव को नृत्य करते हुए तथा योग करते हुए आकृतियाँ मिली है। यहाँ से कहाँ स्थित है ये, अल्मोड़ा में स्थित है। पहले ही मैंने आपको सबसे पहले बताया, ये ध्यान में रखना है आपको। लुएथा, फलसीमा, पेटसाल, फड़का नौली किसने की थी, मठपाल जी ने इनकी खोज करी थी। सो ये सभी क्या अल्मोड़ा में है, ठीक है। तो मैं अभी अल्मोड़ा की ही बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आप समझ गए नृत्य करते हो। आपसे प्रश्न ये बना है एक बार कि आपके कहाँ से हमें नृत्य करते हुए और योग करते हुए आकृतियाँ प्राप्त हुई है, तो फलसीमा से प्राप्त हुई है, ठीक है ना। चलो, या ऐसा भी प्रश्न आ सकता है कि मानव की योगाकृति कहाँ से हमें मिली है, ठीक है। तो आपको थोड़ा बहुत वो शब्दों से खेलते हैं, बाकी जब वो शब्दों से खेलते हैं ना तो क्वेश्चन बन जाता है थोड़ा सा टफ, ठीक है ना। या तो सीधा पूछें कि हाँ भैया नृत्य करते हुए तथा योग करते हुए जो आपकी मानव आकृतियाँ वो कहाँ से प्राप्त हुई हैं, तो आप सीधा आंसर लगा दोगे फलसीमा से। जब वो कह देंगे यार योगाकृति कहाँ से हमें मिली है, तो आप थोड़ा सा कन्फ्यूज ज़रूर कर जाएंगे, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप ध्यान में रखें। अब देखो, अब हम बात कर लेते हैं अभी की फड़का नौली की, ठीक है। फड़का नौली की, फड़का नौली की, फड़का नौली, ठीक है। लेख थोड़ी सी ख़राब है मेरी। तो देखो फड़का नौली, ठीक है। अब देखो जो आपकी फड़का नौली है कहाँ स्थित है भैया, अभी मैंने आपको बताया ये सभी का है, अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है ना। अब यहाँ से भैया हमें जो चित्र मिलते हैं ना, यहाँ से हमें ऐसे पर्वत के जैसे श्रृंखलाएं भी मिलती हैं, ठीक है ना। और जो <clears throat> और देखो यहाँ से जो यशोधर मठपाल जी थे, यशोधर मठपाल जी ने कहा है कि यहाँ पे जो चित्र हमें मिले हैं ऐसे करते हुए, ठीक है ना, कुछ व्यक्ति मिले हैं, तो ये क्या कर रहे हैं, ये लोग भैया डांस कर रहे हैं। अब वो कौन सा डांस कर रहे हैं, वो कर रहे हैं भैया झोड़ा डांस, जो कि कुमाऊं में होने वाला एक सामूहिक नृत्य है ना, तो वही झोड़ा डांस यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। चलो यहाँ से मुझे एक चीज़ याद आ रही है कि आपको पता है ऐपण और जब मैं बात करता हूँ लुए थाप बोला मैंने, थाप, ठीक है ना, तो और थाप आ रहा है ना पीछे, थाप, थाप और ऐपण, ऐपण में क्या अंतर होता है, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे या इसको मैं ही बताऊँ, ठीक है। चलो इसको आप कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। थोड़ा दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। चलो ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताना, जिसको पढ़ने का मन होगा वो कमेंट बॉक्स में भैया बताएगा, ठीक है ना। क्योंकि क्या होता है ना, अपने आप को आप एक्सप्लोर करो, जितना आप अपने आप को एक्सप्लोर करोगे उतना ही सीखते जाओगे, ठीक है। तो ये रहा आपका पहला प्रश्न, थाप और ऐपण में आप अंतर बताओ, ठीक है। चलो अब देखो दूसरा आगे चलते हैं हम आपके, हमने बात कर ली है आपके फलसीमा की बात कर ली है, लोथाप की बात कर ली है और फड़का नौली की भी बात कर ली है। अब बचा हमारा पेटशाल। पेटशाल पेटशाल की भी चलो बात कर लो। पेटशाल कहाँ है भैया? आपका अल्मोड़ा में स्थित है, आप सभी को पता है। यहाँ से हमें मानव आकृतियाँ मिलती हैं, ठीक है ना। अल्मोड़ा में पूनाकोट गांव में उधर स्थित है, ठीक है ना। और खोज करता तो आपको मैंने पहले ही बता रखा है, यशोधर मठपाल जी हैं। देखो यहाँ से ना हमें कत्थई रंग के शैल चित्र भी प्राप्त होते हैं, ठीक है ना। इतना आपको याद रखते हैं और ज़्यादा इसमें कुछ इम्पोर्टेंट है नहीं। अब देखते हैं हम आपके और चीज़ें, जैसे आपकी हो गया गोरखिया, गोरखिया उड्डियार, ठीक है। गोरखिया उड्डियार, क्योंकि जो आपकी गोरखिया उड्डियार है वो कहाँ है भैया? चमोली में है, ठीक है। गोरखिया उड्डियार, उड्डियार कहाँ है? चमोली में है। और चमोली में कहाँ है भैया? डुंगरी गांव के पास, ठीक है ना। किधर है चमोली? चमो किधर है चमोली कह रहा हूँ, उत्तराखंड में ही स्थित है, ठीक है। तो देखो, तो डुंगरी गांव के पास स्थित है। अब इन चित्रों को प्रकाश में लाने का जो श्रेय जाता है वो किसका जाता है भैया? वो जाता है राकेश भट्टे जी, ठीक है ना। राकेश भट्टे जी को जाता है। अब देखो राकेश भट्टे जी इसको प्रकाश में तो लाए थे, लेकिन जो आपके इसका जो मतलब खो इसको जो आगे जांच करी थी ना इन चित्रों के, मतलब कह सकते हो अध्ययन किया था, ठीक है ना। अध्ययन शब्द बिल्कुल सही रहेगा। अध्ययन किया था वो किया था यशोधर मठपाल जी ने, ठीक है ना। यशोधर मठपाल जी ने, मठपाल जी ने, ठीक है ना। यशोधर मठपाल जी ने इसका अध्ययन किया था। खोज किसने करी थी? राकेश भट्टी जी ने करी थी, ठीक है ना। अब देखो यहाँ से जो हमें प्राप्त होता है ना, वो क्या प्राप्त होता है ये देखो। यहाँ से हमें भैया गोरखिया उड्डियार से हमें पशुचारक संस्कृति के भी प्रमाण मिलते हैं। मतलब एक पशु को भगाता हुआ व्यक्ति भी हमें यहाँ से दिखता है, ठीक है ना। और मानवों को यहाँ पे त्रिशूलों त्रिशूलों के द्वारा अंकित किया गया है, जैसे त्रिशूल जैसे नहीं होते हैं ऐसे मानवों को दिखाया गया है, ठीक है ना। और यहाँ पे गहरे लाल रंग का भी प्रयोग हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो आपके पशुओं की कैसी कैसी आकृति मिली है, जैसे भेड़ हो गए, लोमड़ी, बारहसिंघा आदि पशुओं की हमें आकृति यहाँ पे को देखने को मिलती है, ठीक है। और और जो यहाँ पे मेरे को याद आ रहा है, यहाँ पे मठपाल जी के अनुसार है ना, यहाँ पे इकचालीस आकृतियाँ मिलती हैं, ठीक है ना। इकचालीस आकृतियाँ मिलती है, जिसमें से कुछ आपके मानव की हैं, कुछ पशुओं की हैं, ठीक है ना, और कुछ आपकी पुरुषों की आकृतियाँ हैं, ठीक है ना। अब देखो ये हो गया। अब देखो अब चलते हैं हम आगे की ओर। आगे देखते हैं हम आपका किमनी गांव, ठीक है ना। पूरे किमनी गांव की बात कर लेते हैं सबसे पहले। और भी हमें कई गुफा मिली, जैसे हुडली गुफा। चलो पहले पूरी गुफा को ही देख लेते हैं। हुडली गुफा, हुडली गुफा कहाँ है भैया? हुडली गुफा आपकी है उत्तरकाशी में, ठीक है ना, उत्तरकाशी में।
ठीक है ना, उत्तरकाशी में। अब देखो उत्तरकाशी में आपकी हुडली गुफा, यहाँ से हमें कुछ लिखा हुआ भी प्राप्त होता है, ठीक है, लेकिन अभी हम उन्हें पढ़ नहीं पाए हैं। और यहाँ से हमें ना हुडली गुफा से हमें नीले रंग के चित्र भी प्राप्त होते हैं। एक बार शायद ये प्रश्न भी बना, हमें नीले रंग के शैल चित्र कहाँ से मिले हैं, तो मिले हैं भैया हमें हुडली गुफा से। हुडली गुफा कहाँ है? उत्तरकाशी में है, ठीक है। आप देखो और भी आपकी कई गुफाएं हैं, जैसे मैं और गुफाओं की बात करूं तो आपकी हो गई, अरे देखो अब देखो और गुफा की अगर मैं बात करूं तो काली माटी गुफा हो गई, ठीक है ना, बेलतरा गुफा हो गई जो चमोली में है, कई गुफाएं हैं, ठीक है। अब देखो अब हम आगे बात करते हैं, वैसे जैसे कोई अचानक से रूम पे आ जाता है ना तो थोड़ा सा माइंड मेरा उधर चला जाता है, ठीक है। चलो इसको थोड़ी देर स्टॉप करता हूँ मैं। तो देखो भैया आगे हम बात करते हैं आपकी किमनी गुफा की, ठीक है, किमनी गुफा, ठीक है, किमनी, किमनी गुफा। तो देखो जो आपकी किमनी गुफा है ना वो चमोली में, और यहाँ से हमें सफ़ेद रंग के चित्र प्राप्त होते हैं, इतना आपको याद में रखना है। अब देखो अब हम बात करते हैं आपके मलारी गांव की, बहुत प्रश्न बनते हैं आपके मलारी गांव से, ठीक है ना। तो देखो जो आपका मलारी गांव है ना वो कहाँ स्थित है, पहले तो ये आपको जानना है, ठीक है। तो भैया जो आपका मलारी गांव है ना वो आपका है चमोली में स्थित, ठीक है ना, चमोली में स्थित है। देखो अब इसकी खोज करी थी भैया 1956 में, ठीक है ना, मतलब 1956 में शिव प्रसाद डबराल जी, ठीक है ना, यहाँ पे क्या करते हैं, उत्खनन का कार्य करते हैं, ठीक है ना। 1956 में आपको याद रखना है कौन, शिव प्रसाद डबराल जी, जिन्हें आप किस नाम से जानते हो, चारण के नाम से जानते हो, ठीक है ना, चारण के नाम से जानते हो। चारण इसलिए बोलते थे क्योंकि ये घूमते रहते थे, ठीक है ना। अब देखो जो आपका चमोली का मलारी गांव है ना, अभी मैंने क्या बताया, उत्तराखंड का आपका प्रागैतिहासिक गांव कहा जाता है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ से हमें बहुत चीज़ें प्राप्त हुई है। अब ये कहाँ पर है आपका, यह है धौली गंगा नदी के किनारे पे स्थित है, ठीक है। और यहाँ से हमें क्या-क्या चीज़ें प्राप्त हुई हैं, देखो मलारी गांव से हमें जो एक मुखौटा है और आपका 1000 से ज़्यादा अधिक मृत भांड मिले हैं, मृत भांड मिले हैं, ठीक है। और ये याद रखना 5.2 केजी का भी मुखौटा भी मिला है, ठीक है ना, सोने का 5.2 केजी का सोने का मुखौटा मिला है, ठीक है ना, किलो का सोने का मुखौटा, ये सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें, ठीक है ना। अब देखो यहाँ और क्या हम बात करें इसमें, आपकी एक कुप्पी भी मिली है यहाँ से, ठीक है ना, जिसे आप कुतुब बोलते हो, कुतुब, ठीक है ना, कुतुब कुप्पी जैसी मिली है, पहले नहीं बनी रहती थी ऐसे करके, इसमें पानी रखते थे आप, ऐसे करके ऐसे करके बनी रहती थी यहाँ पे, ठीक है ना, ऐसे करके बनी रहती थी, फिर यहाँ से पानी पीते थे, ठीक है, तो उसे कुप्पी बोलते हैं, ठीक है ना। आ, तो वही बनी है। और उसको वो कुप्पी इसलिए इम्पोर्टेंट है, उसमें मोनाल का चित्रण जैसा गुदा है, ठीक है, यानी मोनाल का चित्रण, मोनाल पक्षी गुदा है, ठीक है। और समुद्री जीवों के भी अवशेष यहाँ से हमें प्राप्त होते हैं। अब आप कहोगे सर वहाँ से समुद्री जीव कहाँ मिल गए, ठीक है ना, खाली अवशेष मिले हैं, ठीक है। जो अवशेष मिले तो जब उनकी पता लगाया कि यार ये किससे रिलेट रिलेट करते हैं, मतलब जो भी अवशेष मिले, तो वो देखा गया किसी चीज़ से रिलेट नहीं कर रहे। फिर एक समुद्री जीव से रिलेट कर रहे थे, तो हमें क्या प्रमाण मिले कि यहाँ पहले तीर्थी सागर होगा, ठीक है ना, तीर्थी सागर होगा। अब ऐसे ये पूछा नहीं जाता आपसे, फिर मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन के उससे बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखो और क्या मिलता है हमें मलारी गांव से, यहाँ से हमें सैंधवकालीन सभ्यता के भी भैया प्रमाण मिलते हैं, ठीक है ना। सैंधवकालीन सभ्यता के भी यहाँ से हमें प्रमाण मिलते हैं। कहाँ से? मलारी गांव से, ठीक है ना। और और क्या याद रखना है आपको इसमें, अब देखो, और हाँ चलो खोज की बात करते हैं। तो अगर मैं मलारी गांव में की बात करूँ तो सबसे पहले अठारह सौ छप्पन में ना, अठारह सौ अठारह सौ छप्पन कह रहा हूँ, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन, ठीक है ना, उन्नीस सौ छप्पन में समाधान खोजे भैया, ठीक है, यहाँ कई समाधान भी मिले हैं हमें, ठीक है। और 2002 में, ठीक है ना, 2002 में भैया आते हैं गढ़वाल विश्वविद्यालय के अध्ययनकर्ता, उन्होंने भी यहाँ पे उत्खनन का कार्य किया, ठीक है ना। और यहाँ पे जो विशेषता, इसकी आप विशेषता क्या कहेंगे, यहाँ पे हमें पाषाणकालीन समाधान मिले, ठीक है ना, और आपके सैंधव सभ्यता के भी प्रमाण मिलते हैं यहाँ से, ठीक है ना। चलो इतना आपको याद में रखना है, और यही ये पूछा जाता है, और बाकी तो कुछ मेरे ख्याल से पूछा नहीं जाता है, ठीक है ना। तो ये हो गए आपके। अब बात करते हैं हम आपके आगे। अब देखो हम बात करते हैं आपके कप मार्क्स की, ठीक है ना। कप मार्क्स को आप हिंदी में बोलते हो ओखली, ठीक है ना, ओखली बोलते हो, और, और कई नामों से जानते होगे, ठीक है ना, ओखली धार बोलते होगे, ठीक है, तो कई नामों से जानते होगे आप ओखली को। तो देखो आपको जो इम्पोर्टेंट याद करना है, वैसे अठारह सौ छप्पन में जो आपके हैं हेनवुड, तो इन्होंने भी खोजे थे, ठीक है ना, कुछ कप मार्क्स। लेकिन जो आपसे बहुत पूछा जाता है वो पूछा जाता है अठारह सौ सतहत्तर के, ठीक है ना, अठारह सौ सतहत्तर के जो आपके रिबेट कॉर्नर है, रिबेट कॉर्नर, ठीक है ना, रिबेट कॉर्नर जी हैं, उनके द्वारा द्वाराहाट, द्वाराहाट का है ये अल्मोड़ा, वहाँ पे चंद्रेश्वर मंदिर है, ठीक है ना, चंद्रेश्वर मंदिर के ही पास 200 कप मार्क्स खोजे, ठीक है ना, 200 कप मार्क्स खोजे और बोला कि ये 12 समांतर पंक्तियों में है, ठीक है ना। इतना आपको याद रखना है ये कप मार्क्स से रिलेटेड, ठीक है ना।
और मृत भांड तो पूछे नहीं जाते हैं, क्योंकि मृत भांड ना हमें बहुत मिले हैं, ठीक है ना। मृत भांड हमें बहुत मिले हैं, जैसे आपके रवाई घाटी से कई मृत भांड मिले हैं, उत्तरकाशी में है ना रवाई घाटी, वहाँ से कई मृत भांड मिले हैं, ठीक है। तो मृत बहादुर से हमारे क्वेश्चन बनता ही नहीं है, सच बताऊँ तो उत्तराखंड में, ठीक है, क्योंकि बहुत मिले हैं यहाँ वहाँ से। अब क्या पूछेंगे वो कि एक कि हाँ कहाँ से एक मिट्टी का घड़ा मिला, ठीक है, वो तो कई जगह से मिला ना, बहुत जगहों से मिला है और बहुत सारे मिले हैं, ठीक है। तो इसलिए मृत भांड से हमारा प्रश्न ज़्यादा बनते बनते ही नहीं है, ठीक है। अठारह सौ सतहत्तर रिबेट कॉर्नर द्वारा द्वाराहाट में चंद्रेश्वर मंदिर में 200 कप मार्क्स मिले, ये पूछा जाता है आपसे। और एक ताम्र उपकरण की अगर मैं बात करूँ तो जो आपसे पूछा जाता है, देखो ताम्र उपकरण जो है वो उन्नीस सौ इक्यावन में ना, उन्नीस सौ इक्यावन में हरिद्वार के पास स्थित एक जगह है, वहाँ नहर बन रही थी, ठीक है ना। तो वहाँ नहर का निर्माण हो रहा था, तो वहाँ से हमें ताम्र उपकरण मिले। फिर उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में भैया यज्ञदत्त शर्मा जी ने उन उपकरणों की का विश्लेषण किया और बोला यार ये तो महापाषाण कालीन है, ठीक है, महापाषाण कालीन ने बताया है, ठीक है ना, किसने, यज्ञदत्त शर्मा ने, ठीक है। इतना आप समझ गए। ये हो गया आपका प्रागैतिहासिक काल जो उत्तराखंड में आपका पूछा जाता है, ठीक है। इसी में से पूछा जाएगा, इससे बाहर आपका ना के बराबर आएगा, ठीक है ना। या, क्योंकि जब आप यूके ट्रिपल एस सी का देते हो, ठीक है, अब ऐसा तो है नहीं कि आप जो है पीसीएस का दे रहे हो। पीसीएस में तो क्या है, आपकी नॉलेज इतनी डीप, थोड़ा बहुत डीप में जाते हैं ना वो, कि हाँ अब इसका विश्लेषण करिए कहते हैं, वो तुमसे कहेंगे कि हाँ इसका संक्षेप में टिप्पणी दीजिए। अब आपको उसमें टिप्पणी रखनी है ना। यूके ट्रिपल एस सी क्या करता है भाई, यूके जो आपका ट्रिपल एस सी वो सिर्फ आपसे पूछता है, ठीक है ना, कि 1870 में जो रिबेट कॉर्नर द्वारा द्वाराहाट में आ, कितने कप मार्क्स खोजे या कहाँ पे खोजे, कौन से मंदिर में खोजे, ऐसा पूछेगा वो। लेकिन जब आप आ, दोगे ना यूके पी सी एस दोगे तो उसमें क्या पूछेगा, उसमें सिर्फ ये पूछेगा कि अच्छा इसका विश्लेषण दो या इसमें टिप्पणी दो, ठीक है ना, अपना तर्क जो है तर्क दो कि हाँ जो आपके रिबेट कॉर्नर जी थे द्वाराहाट में उन्होंने चंद्रेश्वर मंदिर में कप मार्क्स खोजे, तो वो कैसे हमारी एक संस्कृति को प्रकट करता है, कैसे क्या करता है, ठीक है। तो ऐसे करके उसमें पूछे जाते हैं और उसमें आपको 200 शब्द लिखने पड़ते हैं, ठीक है। तो मैं इसमें थोड़ा सा डिटेल में घुस गया हूँ, तो यहीं पे देखो अब आदि ऐतिहासिक काल को देख लो। आदि ऐतिहासिक काल में मैंने आपको बताया कुछ नहीं है ज़्यादा, ठीक है। अगर हम पढ़ेंगे जो आपका वैदिक काल है, वैदिक काल को हम ऐतिहासिक में ही पढ़ लेंगे, ठीक है ना। आदि ऐतिहासिक काल में क्या है आपका, लिखी हुई चीज़ें हमें प्राप्त होती हैं लेकिन हम उन्हें पढ़ नहीं पाए हैं भैया, ठीक है ना। हुडली गुफा से भी हमें कुछ लिखा हुआ जैसा दिखता है लेकिन हम, हम उसे अभी पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है ना। चलो मतलब आप कह सकते हो कि समझने में हम थोड़े से नाकाम रहे हैं, या कैसे समझ पाएंगे, ठीक है। एक हाथी बनाए, ये पत्थर बनाए, ये हाथी बनाए, ये घोड़ा बनाए, आप बताओ इसका मतलब क्या है, ठीक है ना। ये तो उन्होंने मतलब अच्छे से रखा होगा ना, हम तो बस एक अंदाज मात्र लगा सकते हैं कि हाँ भैया ऐसा रहा होगा, ठीक है।
तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि क्या है ना, सब्सक्राइबर बहुत कम है, ठीक है ना। मान लो मेरे सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर क्या ही बताऊँ, बहुत कम है मान लो, ठीक है ना। अब जब सब्सक्राइब बढ़ते हैं ना तो अच्छा लगता है और फिर वीडियो बनाने का भी मन लगता है। अब मैं यहाँ पे डेढ़ घंटे की वीडियो बना बना दे रहा हूँ और सब्सक्राइबर है मेरे मुश्किल से डेढ़ सौ भी नहीं है, तो कितना मतलब बुरा लगता है कि हाँ यार सब्सक्राइबर बढ़े नहीं है। वैसे मैं पढ़ाना छोड़ता नहीं हूँ, ठीक है ना। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है ना। ऐसी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो आप चैनल को बेशक सब्सक्राइब करें और धन्यवाद। बाकी तो आप स्वतंत्र हैं, कमेंट करने के लिए भी आप स्वतंत्र हैं, ठीक है। चलो धन्यवाद।